नीट के रिजल्ट को लेकर देश भर में कोहराम मचा हुआ है, हलाकि इस कारे में सुप्रिम कोट ने डखल जरूर दिया है, लेकिन इसके बावजूद जो असफल अभ्धरती है, उनकी नाराज़गी कम होने का नाम नहीं ले रही है, उनका ये मानना है कि अगर परिच्छा तरीके से होती, उसमें गड़बड़ी नहीं होती, तो शायद वो सफल हो जाते, उनका मेडिकल में दाखिला हो जाता, नहां सुप्रिम कोट का फैसला आने के बाद जो असफल अभ्धरती है, उनका क्या सोचना है, वो क्या सोचते है कि किस तरीके से परिच्छा है, आयोज करने वाले तमाम अभ्धरती है, और ये वो अभ्धरती है, जिन्होंने पिछले दिनों हुई परिच्छा में हिस्सा लिया था, लेकिन किन्मी वजहों से वो काम्याब नहीं हो सके, इन बच्चों से बात करते हैं, क्या नामें आप तो, रश्मी ये बताएगी जो पूरा विवाद है, इस पूरे विवाद पर आप क्या सोचती है? अब इसके ध्यान नहीं दे रहा है, अब इसकी दिमान से विप्ति है कि रही नीच हो, और वो कोई ऐसी बाड़ी करा है, जो बहुत प्री और तरीकेस कराया जा है, ताकि जिन बच्चों ने महनत की है, उनको उनकों का ड्रीम पॉलेश तो मिलेकम से कम, मेरे खुद के मार् अब जैसे, सर ऐसे करूं कि तो अगले साल कहां से नीच दिया होगा मेरा, अच्छा आपको क्या नाम है आपका है, अच्छा आस्था ये बताइए, आपको क्यों लगता है कि गड़बड़ी हुई है, उसकी कोई वज्जा है, कोई आधार, पेपर लीक होगा, लेकिन जो ए अच्छा, आप आगया जाईए जिरा, जी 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 आपका क्या नाम है, वैबो से, वैबो ये बताइए, कि ये जो पूरा विवाद है, उससे आपको, आपके परिवार वालों को किस तरीके से मानसिक तोर पर जो है, वो परिशान होना पड़ रहा है, परिशान होना पड़ इसमें पेपर लिक्री जैसे घटना हुई, जो कि किसी भी तरीके से सही नहीं है, नेंदनिये है, इस पर गर्वर्मेंट भी चुक्ती साधी हुई है, कोई बिनेता बोलने को ट्यार नहीं है, और इसकी निसपर जांच होनी चाहिए, CBI की जांच बैटनी चाहिए, और इस जांच को कि जरूर इसमें बहुत बड़ा स्कैम है, बहुत बड़ा घुटाला है, और यह सामने आएगा, और ऐसा होना चाहिए, क्योंकि और सबसे पहले चीज़ के एंडिये का बाइसकार होना चाहिए, इस पर बैन लगना चाहिए, एक नई कंडुक्टिंग बोड़ी आ और 720 पर 67 बच्चे, 67 बच्चे हैं, जहां पर 3 या 4 बच्चे होते थे, यह अचानक से कैसे इतिहास बतल गया सर, आप बताईए, 40 मार्स, 50 मार्स बहुत बड़ा मार्स होता है, इतना बड़ा कट-off का गैप आप आगया है, तो बिल्कुल में पर लीट है, और लोगें उनस उनके ग्रेसमार्स हम वापस ले रहे हैं, वो बच्चे चाहें, तो दोबारा एक्जाम दे सकते हैं, 23 जून को, क्या लगता है, कि अब वो गल्ती, वो कमी दूर हो जाएगी, या कि अभी भी पूरा जो परिक्चा है, बिल्कुल भी दूर नहीं होगा, पहली बात तो ये ग्रेसमार्स जिसका मीला है, उसका तो एक्जाम करवा दे रहे हैं, बाकि जो पेपर लीक हुआ है, जिन बच्चों ने चीट किया है, उनका क्या होगा, वो तो मतलब जो बच्चों ने तरीके से एक्जाम दिया है, उनके साथ तो अंजस्टिस हो जाएगा, जो चीट करके जिन्होंने चीट किया वो तो निकल गया बाकि ग्रेट्स मार्ग वालों को करवाद री नीट करवाने के बाद भी क्या फाइबा होगा आप यह बताईए कोई पॉसिबिलिटीस नहीं दिख रहा है चाहते क्या है आपको री नीट सबका होना चाहिए और सबसे पहले पूरी बच्चों का करवाया जा रहा है जज्यादा से ज्यादा कितना का क्या क्या करते हैं कि सारे बच्चे एटी अजाव और वह बच्री बास कर लेते हैं अब क्या प्लक यह बताइए आप की कि अब क्या चाहते हैं आप लोग। जा रही है कि पूरा जो प्रकरण है यह CBI जाज करें जो भी जिम्मेदार है उनके किलाफ कारवाई हो आप लोग यह चाहते हैं यह बच्चों की भी है वह आगी जाती डॉक्टर बनेंगे आगी से उनके बहुत साथ कैसे खेल सकते हैं इस कारव उनको इतने सारे प्राइवट कोई में जाना पड़ता है देश के भार पहने जाना पड़ता है तो अगर CBI जाजनी होगी देश इसकी कारवाई नहीं करेगी तो बच्चों का क्या होगा? बच्चों का क्या होगा? आप आगया जाएए? क्या ना में आपका? शिद्धा ये बताईए आपकी देश में नई सरकार बनी है नरिंद मोदी जी तीसरी बार प्रदानमंत्री बन गए हैं वो परिछाओं में ट्रांसपरेंसी की बड़ी बाते करते हैं उम्मीद है कि वो इस पूरे मामले में कोई दखल देंगे बच्चों के साथ अगर अंजस्टिस हुआ है तो वो ठीक हो जाए क्या कहना चाहेंगी उनसे क्या गुहार लगाएंगी परदानमंत्री जी से? सर उनको दखले देना चाहेंगे बच्चों का भवश देश के लिए उनको जरूर देना चाहेंगे चुंकि सर इस साल ऐसा हो और अगली साल भी ऐसा हो तो फिर उनकों पर तो काफे जादा लॉस हो जाएगा आप आगया ये क्या नाम है आपकर? पेता आप बताईए कि क्या चाहते हैं आपकर? पर चाहते हैं कि री नीट हो जो मतलब बच्चे चीटिंग करके पास हुए है उनका तो हो गया सेलेक्शन हम लोगों क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट में मामला गया लेकिन उसके बावजूद आप संतुष्ट नहीं है पर चाहते हैं कि परदानमंत्री जी से क्या गुहार लगाना चाहेंगे क्या चाहते हैं कि वो किस तरीके से इस पूरे मामले में तक चाहते हैं ताकि आप लोगों के साथ हिंसाफ हो देते हैं धानमंत्री जी किसी चीज में दखल देते ही नहीं है उनकी सरकार बनके वो हर पेपर कराएंगे लेकिन लीख हो जाएगा होई पेपर साफ तरीके से करा ही नहीं आया तक यूट्विश का इग्जाम हुआ उसको भी वो हो गया वो भी नहीं हुआ यद भी इग्जाम हुआ इसमें भी चीटिंग हर चीज में कराता हो उनका किसी चीज में अकश्य जीजिश्य में खुल कि बोलते भी नहीं है या पोई प्रेयर करना चाहते हैं पदान मंत्री जी से? जी सर, सर जैसे कि हम गाउं से हैं, आएं यहां पढ़ने के लिए, तो सर हमारे पास इतना पैसा नहीं कि हम प्राइवेट कॉलेज एकट कर सकें, इसलिए हम मिनाद करता हैं, कि हमें गौवर्मेंट पॉलेज मिले, सर इतना तरीके से एक्जाम हो रहा है, तो हम क्या करेंगे आगे? क्या चाहते क्या हैं? सर, अगली साल हम लोग एक्जाम देंगे, तो ऐसे अंफेर तरीके से होता रहेगा, तो बहुत दिक्कत होगा हम लोग के लिए, अगली साल हम लोग एक्जाम हो, यह हम बिंदी करेंगे. तो निश्चित तरपर कहा जा सकता है कि जो असफाल अभ्यरती है, उनका ये मानना है कि परिच्छा में गड़बड़ी हुई है, इसी वज़े से इस साल इतना कोहराम मचा है, और यह अभ्यरती चाहते है कि पूरी परिच्छा को रद किया जाए, परिच्छा नए सिरे से दोबारा कराई जाए और पूरे मामले की CBI जाज कराई जाए, जो भी लोग दोशी हो उनके खिलाफ सक कारवाई हो, ताकि भविष्च में इस तरह से बच्चों के भविष्च के साथ खिलवार ना हो सके.